नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्राची पाराशर। आप देख रहे हैं Muqabla. राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot का एक बयान देश में चिंता का विषय बना हुआ है। Ashok Gehlot ने कहा है कि दिल्ली में nirbhaya केस के बाद कानून में बदलाव हुआ, रेप की सजा फांसी हो गई और इसी की वजह से रेप विक्टिम की हत्या ज्यादा होने लगी है। इस बयान को रेप विक्टिम के अपमान की तरह देखा जा रहा है। लोग कह रहे हैं कि गहलोत का बयान असंवेदनशील है, अपराध रोकने की जगह वो कानून की कमियां गिना रहे हैं। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्षा गहलोत के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रही हैं। बीजेपी के नेता गहलोत को रेपिस्ट मामलों का मनोवैज्ञानिक कह रहे हैं। सवाल उठा रहे हैं कि अब प्रियंका गांधी और सोनिया गांधी चुप क्यों हैं? औरतों के खिलाफ होने वाले घृणित अपराध पर कांग्रेस सीएम की असंवेदनशील टिप्पणी पर चुप क्यों हैं? आज Muqabla में हम इस मुद्दे पर बड़ी बहस करेंगे, लेकिन सबसे पहले आइए आपको सुनाते हैं Ashok Gehlot ने क्या विवादित बयान दिया।
और बच्चों में जब से कर दिया है कि भाई उसको फांसी सजा मिलेगी, nirbhaya के बाद में जो कर दिया है कि आपको फांसी सजा मिलेगी, ठीक है, उसके बाद में हत्याएं बहुत ज़्यादा होने लग गई बच्चियों की। रेप करने वाला देखता है कि ये ये, ये तो गवाह बन जाएगी कल मेरे खिलाफ में, तो वो रेप भी करते हैं और हत्या भी कर देता है बच्चियों की। ये बहुत बड़ी चलन पूरे मुल्क में मैं देख रहा हूँ जो रिपोर्ट आ रही है।
अब Ashok Gehlot के बयान को बीजेपी शर्मनाक बता रही है। इतना ही नहीं, बीजेपी के नेताओं ने कहा कि गहलोत को रेपिस्टों का मनोवैज्ञानिक बनने की बजाय राजस्थान में कानून व्यवस्था सुधारनी चाहिए।
ये कांग्रेस की मानसिकता को दिखाता है, महिलाओं के प्रति उनका जो अपमान वाली जो उनकी मानसिकता है उसे दिखलाता है। राजस्थान के अंदर लगातार कानून व्यवस्था लचर हो चुकी है, महिलाओं के ऊपर अत्याचार बढ़ते जा रहे हैं। पूरे देश के अंदर राजस्थान आज नंबर वन है महिलाओं के अत्याचार के ऊपर, और फिर भी इस तरह का बयान देते हैं। पिछले चार महीने के, इसी साल के चार महीने के अगर आप आंकड़े देखें तो उसके अंदर बलात्कार की घटनाएं इकतीस प्रतिशत राजस्थान के अंदर बढ़ गई है, पिछले साल से भी और ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये राजस्थान में, राजस्थान के जो गृह मंत्री, मुख्यमंत्री, उनसे ऐसे गैर जिम्मेदार बयान एक्सेप्टेबल नहीं है। और वो बलात्कारियों के मनोवैज्ञानिक बनने की बजाय अगर कानून व्यवस्था पे थोड़ा ध्यान दें तो राजस्थान की महिलाओं का बचाव हो सकता है।
अब Ashok Gehlot के विवादित बयान की चर्चा पूरे देश में हो रही है। लोगों का कहना है कि इस बयान से गहलोत ने उन पीड़ितों का मजाक उड़ाया है जिनका रेप हुआ या जिन्हें रेप के बाद उनकी हत्या कर दी गई। दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष इस मामले में राजस्थान के सीएम पर कार्रवाई की मांग कर रही हैं।
Ashok Gehlot जी को रेपिस्ट की भाषा बोलना बंद करना चाहिए। जो nirbhaya का उन्होंने मजाक उड़ाया है, उससे कहीं ना कहीं पूरे देश में जितनी रेप पीड़िताएं हैं उनकी सेंटिमेंट्स को हर्ट हुआ है, उनका हौसला टूटा है। हमने बहुत मेहनत करके, अनशन करके देश में ये कानून बनवाया है कि छोटे बच्चों के बलात्कारियों को हर हाल में फांसी की सजा होनी चाहिए। ऐसे में राजस्थान के मुख्यमंत्री का काम है कि वो इस कानून को कड़ी तरीके से लागू करवाएं, जिससे कि रेपिस्ट के अंदर एक डर बैठे, ना कि फालतू की बयानबाजी करे।
nirbhaya केस के बाद ही सरकार ने nirbhaya कानून बनाया था। इसके तहत जघन्य और बार बार अपराध के मामले में दोषियों को फांसी तक की सजा दी जा सकती है। ये कानून जब लाया गया तो पूरे देश ने इसका समर्थन किया था और इस जागरूकता की मिसाल बनी nirbhaya. आज उनकी मां ने कहा कि गहलोत ने शर्मिंदगी वाले बयान से nirbhaya का मजाक उड़ाया है।
जो रा, राजस्थान के मुख्यमंत्री साहब ने जो बयान दिया है, ये बहुत शर्मसार बयान है और बहुत दुख पहुंचा है इससे, खासकर मुझे और जो भी ऐसे परिवार होंगे, ऐसी बच्चियां होंगे उनको, क्योंकि उन्होंने एक तरह से इसका मजाक उड़ाया है, nirbhaya का मजाक उड़ाया है।
तो मुकाबला में आज सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या कांग्रेस रेप कानून से फांसी की सजा हटाना चाहती है? क्या कांग्रेस रेपिस्ट को फांसी की सजा के खिलाफ है? क्या कांग्रेस रेप कानून में बदलाव कर देगी? राजस्थान रेप की वारदात में नंबर वन है, तो क्या गहलोत अपराध रोकने की जगह कानून में कमी निकालकर अपनी जिम्मेदारी से बचने का रास्ता खोज रहे हैं? ऐसे और कई सवाल हैं जिन पर हम आज बात करेंगे और इसके लिए हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं। शहजाद पूनावाला प्रवक्ता बीजेपी, राधिका खेड़ा प्रवक्ता कांग्रेस, आशा देवी nirbhaya की मां, योगिता भयाना एंटी रेप एक्टिविस्ट भी हमारे साथ हैं। आप सभी का बहुत स्वागत है इस खास चर्चा में। सबसे पहले आशा देवी जी, मैं आपसे शुरुआत करूंगी। जो बयान दिया और जो आधार बनाया Ashok Gehlot ने, उसे किस तरीके से देख रही हैं आप? क्या मैसेज कन्वे करने की कोशिश हो रही है यहां पर?
आशा देवी जी।
सबसे पहले तो ये जो उन्होंने जी सबसे पहले तो जो इन्होंने बयान दिया है ये बहुत शर्मनाक है, बहुत ठेस पहुंचा है खासकर हमें, क्योंकि उन्होंने जो बच्ची इस दुनिया में नहीं है उस बच्ची बच्ची के साथ जो क्राइम हुआ उसका, जो उसकी मौत हुई उसका मजाक बनाया।
जी
मैं उनसे ये पूछना चाहती हूँ कि nirbhaya की जब घटना हुई उनकी सरकार थी, उनके अच्छे वाले कानून थे, उससे भी पहले जो बच्चियों के साथ घटनाएं हुई, बच्चियां मारी गई, क्यों मारी गई? क्योंकि पचास साठों सालों में एक भी रेपिस्ट को फांसी नहीं हुआ था nirbhaya के घटना से पहले। फिर उन बच्चियों को क्यों मारा गया? फिर nirbhaya को क्यों मारा गया? nirbhaya के साथ इतनी बर्बरता क्यों हुई? तो कानून में जो वो कमी निकाल रहे हैं, ये अपना जो उनकी जो लापरवाही है या जो उनकी व्यवस्था है उसको ढकने के लिए कर रहे हैं।
ठीक।
कानून में कमी नहीं है, उनकी सोच की कमी है। जो उन्होंने बयान दिया है वो कहीं ना कहीं उनको सोच दर्शाता है। आज मुझे बहुत ठेस पहुंची कि कहीं उनको पछतावा तो नहीं है कि nirbhaya को इंसाफ मिल गया। मैं तो शुक्रगुजार हूं कि मौजूदा जो सरकारें थी उन्होंने हमारी हेल्प की और nirbhaya को इंसाफ मिला। आज मुझे सोचने पे मैं मजबूर हूं कि कहीं अगर उनकी सरकार होती तो nirbhaya को तो इंसाफ ही नहीं मिलता। इस टाइम पे हर जगह, गांव, शहर, यू पी, बिहार, हर जगह बच्चियां, महिलाएं संघर्ष कर रही है, उनका परिवार संघर्ष कर रहा है कि जो भी कानून है वो लागू हो, सख्त कानून हो कि हमारे देश की बच्चियां सुरक्षित हो।
ठीक।
और उन्होंने कानून में ही कमी निकाल दिया, पूरा कानून उनके लिए खराब हो गया। उनको फांसी हुई, उसके उनका दुख है कि nirbhaya को इंसाफ मिल गया। तो कहीं ना कहीं वो मुजरिमों के जो उनकी मानसिकता है वो बलात्कारियों को सपोर्ट करती है और वो खुद सपोर्ट कर रहे हैं। क्या जवाब अपने जो जिस राज्य में वो मुख्यमंत्री हैं, जिस पद पर बैठे हैं, ऐसा बयान दे रहे हैं, वो जनता को क्या देंगे वहां का जवाब? उस बच्चियों को, उन महिलाओं को क्या जवाब देंगे जिनके साथ रेप हुआ है, बलात्कार हुआ है?
ठीक है,
राजस्थान में कितने रेप बलात्कार हुए हैं? तो उसको इंसाफ देने के बजाय, अपनी व्यवस्था ठीक करने के बजाय उन्होंने कानून को बेकार बना दिया। अगर कानून जो बना है, कानून सही मायने में लागू होता तो nirbhaya को सात साल नहीं लगता। आज सात साल से जिस तरह से घटना हुई थी उसी तत्काल समय से उसको इंसाफ मिला होता तो आज देश की हालत कुछ और होती।
बिल्कुल
लेकिन ऐसे बयानों को सुन सुन के यही महसूस होता है कि कहीं ना कहीं ये ऐसे लोग बहुत, मैं यही कहना चाहूंगी कि गहलोत साहब देश की महिलाओं से, nirbhaya से माफी मांगे और अपने पद से इस्तीफा दें, क्योंकि ये बयान पूरे देश के उस बच्चियों को ठेस पहुंचाया है जिनके साथ ऐसा क्राइम हुआ है या दुनिया में नहीं है, तो ये वो उनसे माफी मांगे और इस्तीफा दे।
ठीक है, ऐसे बयानों से ठेस पहुंची है और वो आपकी बातों में साफ झलक भी रहा है। ठीक है, ठीक है, माफी मांगे। हमारे साथ आशा आशा देवी जी, एक सेकंड, आपने बहुत सारे सवाल खड़े किए हैं और वो सवाल वो सवाल बहुत वाजिब है, वो उस मां के सवाल हैं जिसने सब कुछ झेला है। ठीक है आशा देवी जी, हमारे साथ कांग्रेस की प्रवक्ता इस वक्त मौजूद हैं राधिका खेड़ा जी। राधिका खेड़ा जी, इस बात का जवाब दीजिए, मुख्यमंत्री Ashok Gehlot इतने असंवेदनशील हो कैसे सकते हैं, ऐसा बयान दे कैसे सकते हैं वो?
सबसे पहले तो आशा जी अगर मेरी बात सुन पा रही हैं तो जो आशा जी ने सहा है और जिस तरीके से अपनी बेटी को इंसाफ दिलवाने के लिए लड़ाई लड़ी है, उसके लिए बहुत हिम्मत चाहिए होती है और वो डट के खड़ी रही और वो आने वाली कई माओ के लिए एक एग्जाम्पल है कि किस तरीके से किस, किसी से भी नहीं डरना है और अपनी आ, उनकी जो बेटी उन्होंने खोई वो बहुत ही दुखद था। और मैं लड़की होने के नाते ये जानती हूँ, उस समय जो मेरी उम्र थी मेरे भी रोंगटे आज तक खड़े होते हैं। तो उनका दर्द हम में से कोई नहीं समझ सकता, उनका दर्द बिल्कुल जायज़ है। जब भी उनके सामने ऐसी कोई रेप की घटना आती है या महिलाओं के प्रति कोई भी आ, ऐसे अत्याचार की घटना आएगी, उनके अंदर गुस्सा आना, दुख होना बिल्कुल जायज़ है। लेकिन आशा जी, अफसोस हमारी मीडिया ने आपको जिस तरीके से आपके तक और देश की अन्य जनता तक ये बयान Ashok Gehlot जी का पहुंचाया, उसी में कहीं ना कहीं कमी रही जिस तरीके से आप तक वो बात पहुंची नहीं।
राधिका खेड़ा जी, कहना क्या चाह रही हैं आप?
क्योंकि अगर वो पूरा वीडियो चलाया जाएगा तो उसमें, मैं आपको सुना रही हूँ, आप सुनेंगी तो मैं कहूंगी,
सुनिए मैडम, सुनिए, आप क्या कहना चाह रही हैं मुझे जरा समझाइए। क्या क्या नहीं, क्या गलत
तो आप ही बता दीजिए कि
आप मुझे कंप्लीट
तरीके से उस बयान
उन्होंने क्या
करने दीजिए तो
को
कहा।
आपको पता चलेगा मैं क्या कहना चाह रही हूँ मैम, तो आपको सुनाई देगा।
पहुंचाया है? नहीं राधिका जी सुनिए,
मुझे बोलने दीजिए, मुझे बोलने दीजिए और मुझे टोकिए नहीं, मुझे टोकिए नहीं, मैं पूरी बात अपनी कंप्लीट कर दूं, उसके बाद आप इंटरजेक्ट कर लीजिएगा।
नहीं मुझे बीच में इंटरवीन करना पड़ेगा ना, मुझे बीच में इंटरवीन करना पड़ेगा। राधिका जी आप मुझे बताइए क्या गलत तरीके से उस बयान को हमने पहुंचा दिया, समझाइए जरा।
सबसे पहले मैडम मैडम सबसे पहले आप भी एक महिला है और ये एक बहुत ही संवेदनशील मुद्दा है। इस समय आप, मुझे नहीं लगता कि आपको और मेरे को तू तू मैं मैं करनी चाहिए। मैं आप मैंने शुरुआत से ही कहा है कि आशा जी का दुख बिल्कुल जायज है।
करना पड़ रहा है ना राधिका जी, उसी देश में खड़े होकर बहस करनी पड़ती है, हर दसवें दिन बहस करनी पड़ती है।
अब मुझे अपनी बात रखने दीजिए।
महिलाओं की हालत तो इतनी खराब हो चुकी है।
आपको ये तू तू मैं मैं करनी है इस पे कि आप चाहती है कि हर लड़की के साथ इंसाफ हो और किसी लड़की के साथ दोबारा ऐसा ना हो।
खैर
आप चाहती क्या है पहले ये तय करिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता जिस तरीके से आप तू तू मैं मैं मेरे साथ कर रही है, आप चाहती है कि किसी लड़की को भी इंसाफ मिले।
मैं कुछ नहीं चाहती राधिका जी, आप उस बयान को बताइए, आप मुझे उसके मायने समझा दीजिए, आप उसके मायने समझा दीजिए राधिका जी, आप मायने समझा दीजिए, मुझसे मत उलझिए बहस में, मायने समझाइए, मायने समझाइए ना।
आप स्वयं लड़कियों की दुश्मन बन रही है इस समय। मुझे मेरी बात रखने दीजिए, या आप बोल ले या मैं बोल लूं, फिर आप गेस्ट को मत बुलाइए मैम।
या आप मुझे बोलने दीजिए, मुझे अब आप टोकेंगी नहीं, मैं उम्मीद करती हूं अब आप टोकेंगी नहीं।
बोलिए ना। आप गलत बोलेंगी तो मैं तो, टोकूंगी मैम आपको।
जब सवाल पूछा गया Ashok Gehlot जी से, फिर आप टोक रही है, मुझे बोलने दीजिए। जब और ये बहुत संवेदनशील मुद्दा है, मैं हाथ जोड़ से आपसे कह रही हूँ, ये तू तू मैं मैं और डिबेट की और हम पे सवाल उठाने से पहले पहले ये बात और ये क्लैरिटी से देश की जनता तक पहुंचने दीजिए, क्योंकि ये बहुत बुरा होता है जब एक गलत मैसेज जाता है।
बात पर आइए राधिका जी, बात पर आइए, मेरे पास और भी मेहमान इंतजार कर रहे हैं, जानना चाहते हैं हम कांग्रेस का स्टैंड क्या है, क्योंकि ना अभी सोनिया गांधी जी ने कुछ कहा है ना प्रियंका गांधी जी ने कुछ कहा है।
तो टोकिएगा मत, टोकिएगा मत सर, आप मुझे मेरी बात बोलने दीजिए,
आप ही बता दीजिए स्टैंड क्या है कांग्रेस का।
आप मेरे बीच में प्लीज मत बोलिए। मैं हाथ जोड़ के आपसे कह रही हूँ, इस बात को समझिए। आप एक महिला हैं, कभी आपको पत, जो चीज हुई है वो किसी के घर में नहीं होनी चाहिए, किसी लड़की को ये नहीं झेलना चाहिए और किसी की मौत नहीं होनी चाहिए। बहुत संवेदनशील और संवेदनशीलता से सुनिए, मैं फिर हाथ जोड़ के आपसे कह रही हूँ, असंवेदनशीलता और ये जर्नलिज्म सही नहीं है, ये जर्नलिज्म सही नहीं है कि आप मुझे बोलने नहीं दे रही।
जवाब दीजिए राधिका जी, मैंने सुन लिया आपका गुस्सा, देश ने देख लिया आपका गुस्सा, जवाब दीजिए ना, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए मुझे इस बात का जवाब दे दीजिए।
दूसरी बात, अब मुझे बोलने दीजिए। जब ये सवाल पूछा गया, जब ये सवाल पूछा गया, आप मुझे बोलने देंगी और टोकेंगी नहीं, उम्मीद करती हूँ तीस सेकेंड।
बोलिए, तब से आप ही बोल रही हैं मैडम।
जब Ashok Gehlot जी से बात करी जा रही थी तो उनसे वहां पे ये चर्चा हो रही थी कि बेरोजगारी से अगर वो पूरा बयान कंटिन्यूअम में देखा जाएगा और आधा काट के नहीं देखा जाएगा तो साफ तौर पे दिखाई दे रहा है, और आपके पास नहीं है तो मैं भेज देती हूँ। वहां पे वो सीधे तौर पर कह रहे हैं कि बेरोजगारी से क्राइम बढ़ रहा है और क्राइम बढ़ने की वजह से ऐसी चीजें हो रही हैं। और जिस बात की चर्चा स्वयं Ashok Gehlot जी ने करी कि ये सिचुएशन है, ये हमारे आंकड़े या उनके आंकड़े नहीं है, ये स्वयं एन सी आर बी ने अपनी रिपोर्ट में कहा है। और ये रिपोर्ट दो हज़ार बीस में सितंबर में इकोनॉमिक टाइम्स में छपी है, जिसमें ये कहा गया है कि जो सस्पेक्ट होता है वो हमेशा मेजोरिटी केसेस में जो विक्टिम होता है रेप का उसको मर्डर कर देते हैं। क्यों? अगर कोई चीज सामने आ रही है उसको एड्रेस नहीं करके अगर हम ऑस्ट्रिच बन के अपनी आंखें बंद कर ले तो हम न्याय कैसे दिलाएंगे? हम कैसे ये इंश्योर करेंगे कि रेप ना हो? हम कैसे ये इंश्योर करेंगे कि न्याय कैसे मिले?
मैं आपको फिर रोकूंगी राधिका जी, मैं आपको फिर टोकूंगी, फिर आप मुझसे कहेंगी कि मैं संवेदनशील मुद्दे पर आपको टोक रही हूं, लेकिन आप संवेदनशील बात तो करिए राधिका जी।
और ये बात स्वयं मैं फिर बोलूंगी, एन सी आर बी ने अपनी रिपोर्ट में कही है।
आप एक तरफ कह रही हैं कि बयान को तोड़ मरोड़ के आधा दिखाया है, उसी बात का समर्थन भी कर रही हैं, ये क्या ये क्या तरीका है आपका, बताइए मुझे।
मैंने क्या संवेदनशील बात करी मैडम? मैंने क्या संवेदनशील?
ये ये क्या तरीका है आपका?
तो एन सी आर बी का डेटा है कि मेरा डेटा है?
आप एन सी आर बी की रिपोर्ट का अगर मुझे हवाला दे रही हैं तो क्या क्या चाहती क्या है आप?
जो सच्चाई है उसको तो आप बताइए कि आप बताइए कि बेरोजगारी से क्राइम नहीं बढ़ रहा?
फांसी आप चाहती क्या है बताइए? क्या जो फांसी जो फांसी का प्रावधान है, जो इतना आंदोलन करने के बाद इस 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 पूरे लॉ में इस लॉ में इंक्लूड हुआ उसे खत्म कर दें, आप ये चाहती हैं?
पहले आप बताइए आप क्या चाहती हैं? आप क्या चाहती हैं कि आप क्या चाहती है कि रेप रुके कि ना रुके? आप क्या चाहती है रेप नहीं रुके?
राधिका खेड़ा जी ऐसे रुकेंगे क्या? आपके राजस्थान में क्या हो रहा है ये मैं देख रही हूं, सब देख रहे हैं,
क्या चाहती हूं मैं? क्या बोली आप?
देखिए,
क्या बोली आप?
रिपोर्ट्स बता रही हैं। खैर शहजाद पूनावाला जी,
मुजरिमों को छोड़ देने से रुकेगी फांसी रेप क्या
हाँ,
राधिका राधिका खेड़ा जी, आपके पास जवाब नहीं है मेरे सवालों का।
नहीं, मुजरिमों को छोड़ देने से या
शहजाद पूनावाला जी, शहजाद पूनावाला जी जवाब दीजिए इन तमाम सवालों का।
किस मेरे को आपका सवाल सुनाई नहीं दे रहा है, मेरे पास आपके सारे सवाल के जवाब है। आप इस तरीके से डिबेट को मोड़ने की कोशिश मत करिए। आपका क्या सवाल है, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगी।
मेरा काम मुझे मत बताइए राधिका जी।
आपके सामने आंकड़े रखे, एन सी आर बी की रिपोर्ट देखिए, तो आप मेरे पे उल्टा जवाब मत करिए।
राधिका खेड़ा जी सुनिए ना, आप मुझे मेरा काम मत बताइए।
इस तरीके से देश को बरगलाइए मत।
और चूंकि आप सवाल खड़े कर रही हैं ना बार बार, सुनिए ना एक मिनट, आप सवाल खड़े कर रही हैं ना, मैं आपकी वो कंफ्यूजन भी दूर कर देती हूँ।
आप चौथा स्तंभ है और एक महिला है, आपका काम है कि देश की महिलाओं तक सच्चाई पहुंचाए और इस ऐसे असंवेदनशील टॉपिक पर।
Ashok Gehlot की पूरी बाइट सुनवा देते हैं ताकि क्लियर हो जाए आपके दिमाग में भी कि कोई तोड़ा मरोड़ा नहीं गया है, मंशा क्या थी।
बिल्कुल सुनाइए, शुरू से सुनाइए कि मुद्दा कहां से शुरू हुआ।
सुनिए आप जरा, सुन लीजिए आप जरा पेशेंस के साथ।
बिल्कुल सुनाइए, बिल्कुल सुनाइए और शुरू से सुनाइए।
आज जो बेरोजगारी बहुत भयंकर है, महंगाई का जमाना है, उस पर आप देखते हो कि असामाजिक तत्व पनप रहे हैं। आज जो क्राइम बढ़ रहा है देश और प्रदेश के अंदर, सब जगह सभी तरह क्राइम बढ़ रहा है। कानून व्यवस्था की स्थिति, हिंसा के आपके धर्म के नाम पर हिंसा तो कारण वाले जानते हो कि किन की नीति में वो है, परंतु छोटी छोटी बातों में झगड़े हो रहे हैं, तनाव और हिंसा बढ़ रही है, धर्म के नाम पर हो रहा है। ये तमाम जो माहौल बन रहा है, कहीं रेप हो रहे हैं बच्चियों के साथ में। और बच्चियों में जब से कर दिया है कि भाई उसको फांसी सजा मिलेगी, अभय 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 कांड जो निर्भया निर्भया nirbhaya के बाद में जो कर दिया कि आपको फांसी सजा मिलेगी, ठीक है। उसके बाद में हत्याएं बहुत ज़्यादा होने लग गई बच्चियों की। रेप करने वाला देखता है कि ये ये, ये तो गवाह बन जाएगी कल मेरे खिलाफ में, तो वो रेप भी करते हैं और हत्या भी कर देता है बच्चियों की। ये बहुत बड़ी चलन पूरे मुल्क में मैं देख रहा हूँ, जो रिपोर्ट आ रही है वो बहुत खतरनाक ट्रेंड है। तो मैं समझता हूँ कि तमाम बातें देश के अंदर जो हालात हैं वो एक लोकतंत्र के लिए बहुत बड़ा संकट का समय है। हमने ऐसा समय कभी नहीं देखा।
राधिका खेड़ा जी, अब तो पूरी बाइट मैंने सुनवा दी, अब जवाब है आपके पास?
हाँ जी,
बेरोजगारी को आप कहां पे जोड़ रही हैं, क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं आप,
आपने बाइट सुनाई, उन्होंने वही कहा जो मैं आपसे कह रही थी। हमने चिंता जताई है कि ये सच्चाई है, ये सिचुएशन है, हमने साफ सामने लाके बताया है जो एन सी आर बी कह रही है, और ये सच्चाई है देश की।
जवाब दीजिए। तो होना क्या चाहिए फिर, होना क्या चाहिए राधिका खेड़ा जी?
जो मैंने कहा था एग्जैक्टली वही बात है, मैंने कुछ गलत नहीं बताया था।
आप अपने स्टेट में आप अपने स्टेट में अपराध रोक नहीं पाएंगे, टॉप वन हो जाएगा रेप केसेस में राजस्थान, और फिर आकर आप लॉ को कसूरवार ठहरा दीजिए। खैर शहजाद पूनावाला जी, आप उस पूरे बयान को सुन रहे थे। राधिका खेड़ा जी तो ये कह रही हैं कि बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है, लेकिन कहीं भी आपको लगा कोई गुंजाइश दिखी इस पूरे बयान में?
पहले तो मैं, हमारे साथ आशा देवी जी हैं, तो मैं उनके चरण स्पर्श करते हुए अपनी बात को शुरू करना चाहता हूँ। मेरा परम सौभाग्य है कि चार बहुत ही सशक्त महिलाएं इस पैनल पर है। राधिका मेरी बड़ी बहन है, दूसरी पार्टी से, तब भी मैं उनका बड़ा सम्मान करता हूं। और मुझे लगता है आज के विषय पर तू तू मैं मैं और इस प्रकार की छिछालेदार वाली डिबेट नहीं होनी चाहिए। देखिए, मुझे लगता है कि आशा देवी जी इतना उन्होंने संघर्ष किया है कि आशा देवी जी के बयान समझने में कोई कमी हो, मैं ये कहकर पाप नहीं करना चाहता। मुझे लगता है कि हम लोग अगर रेपिस्ट को दोषी ना कहते हुए रेप लॉ को दोषी कहे, वो पूरे nirbhaya अभियान को हम एक प्रकार से कलंकित करने का काम करें। और अशोक जी की बाइट मैंने सुनी, वो तो nirbhaya जी का नाम भी नहीं ले पा रहे थे, वो भी भूल गए थे। मुझे लगता है कि एक मानसिकता सामने निकल कर आती है और हम लोग जो राखी के पर्व के बहुत करीब है, हम लोग अपनी बहनों के साथ खड़े रहने के बदले बलात्कारियों के साथ खड़े रहे। मतलब कुछ लोगों ने मुझे व्हाट्सएप भेजा कि ये कांग्रेस का बी बी ए और एम बी ए है, मतलब बलात्कारी बचाओ आंदोलन और मैं बचाऊंगा अपराधी आंदोलन। ये कितनी शर्मनाक बात है और ये एक बार नहीं है। आशा देवी जी की समझ में कोई कमी नहीं है। मैं आपको बताऊं क्यों। ये इनके मंत्री है शांति धारीवाल, इन्होंने कहा रेप में नंबर वन इसलिए राजस्थान क्योंकि ये मर्दों का प्रदेश है। फिर Ashok Gehlot जी का दूसरा बयान और छपा हुआ है कि ज़्यादातर केसेस महिलाओं के खिलाफ जो रेप के होते हैं वो फेक होते हैं, ये कहना Ashok Gehlot जी के बारे में। फिर इनके कर्नाटक के विधायक ने कहा अगर बलात्कार रोक नहीं सकते तो एंजॉय कीजिए। फिर इनके मंत्री जो है, मैं आपको बताऊं ये बयान क्यों दिया है इन्होंने, बलात्कार के लिए, रेप के लिए फांसी की सजा इसलिए ना हो क्योंकि राजस्थान के मंत्री के बेटे पे आरोप लगा है बलात्कार का और वो अब्सकॉन्डिंग था, तो शायद उसको बचाने के लिए ये बयान दिया गया। एक और एम एल ए थे हीरालाल मीणा, उनके बेटे ने एक बच्ची के साथ, और आपको पता है हमने अभी कानून को सशक्त किया है, तो बारह साल की बच्ची के साथ बलात्कार की सजा मौत की है, तो शायद इनको बचाने के लिए बयान दिया गया। तो ये पुराना है। और अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज राजस्थान नंबर वन है रेप में। एन सी आर बी का डेटा बता रहा है चालीस फीसद बढ़त हुई थी इनके पहले वर्ष में सत्ता में आने के बाद, और दस जो डिस्ट्रिक्ट है मोस्ट अनसेफ डिस्ट्रिक्ट, उसमें से आठ अनसेफ डिस्ट्रिक्ट राजस्थान के। तो ये केवल मानसिकता है नहीं है, ये केवल बयान नहीं है, ये जमीन पर भी ये उतर कर आ रहा है। मुझे आज केवल इतना कहना है कि प्रियंका जी कहती है लड़की हूं लड़ सकती हूं, राजस्थान में तो लड़की हूं बच सकती हूं। इस प्रकार से कैसे बचेंगी हमारी बहनें? इस प्रकार से अगर हम कहेंगे कि बलात्कारी तुम तो ठीक हो, तुम्हें सुई धागे की मशीन दे देंगे, तुम जाओ अपना कारोबार करो, हम तुम्हें बड़ा बिजनेस लगा के देंगे, और बलात्कारी जो है उसको तो हम लोग बचाएंगे, परंतु जो बहनें हैं उसको बचाने के लिए सशक्त कानून नहीं बनाएंगे। तो मुझे लगता है, और फिर आप आकर यहाँ पर एंकर से लड़ना, आशा देवी जी के विवेक पे सवाल करना, मुझे नहीं लगता कि मुझे इस राजनीति में आना है। मुझे लगता है कि मैं आशा देवी जी, मैं आपसे माफी मांगता हूँ पूरे राजनीतिक तबके की ओर से। मेरी पार्टी ने तो नहीं कहा, पर मैं आपसे हाथ जोड़ के क्षमा मांगता हूं कि इस प्रकार की भाषा हमारे ही एक मुख्यमंत्री ने कही, हमारी पार्टी के ना हो तो भी क्या ना हो, पर यह हमारे पूरे राजनीति को एक तरीके से कलंकित करने का इन्होंने काम किया है।
Shame on you Shehzad Poonawalla,
मैं आपसे हाथ जोड़ के माफी मांगता हूं Ashok Gehlot की ओर से, मेरी बहन
shame on you Shehzad
Radhika
मांगे ना मांगे,
Poonawalla,
Radhika खेड़ा जी, राधिका खेड़ा जी आप इस पर
आपसे मैं क्षमा मांगता हूं।
shame on you शहजाद पूनावाला।
react दीजिए, फिर मैं उसके बाद फिर मैं उसके बाद अपने बाकी मेहमान पर जाऊंगी, योगिता जी के पास जाऊंगी, इसका जवाब दे दीजिए।
बिल्कुल shame on you Shehzad Poonawalla ji, क्योंकि, और मैं आपके नाम के आगे से अब जी भी हटाऊंगी।
और एक चीज और बोल देती हूँ, एक मिनट, एक सेकंड राधिका जी, राधिका जी एक सेकंड, एक सेकंड, मैं बीच में फिर आपको इंटरवीन करूंगी तो आप बोलेंगी कि मैं आपको बीच में टोक रही हूं। Ashok Gehlot का ही एक और बयान है अक्टूबर दो हज़ार बीस का, बारह में रेप की घटना पर बोल रहे थे और उन्होंने क्या कहा था कि ऐसी घटनाएं तो देश और दुनिया में होती रहती हैं। आपको शांति धारीवाल याद है, गहलोत के मंत्री हैं, उन्होंने कहा था कि राजस्थान रेप के मामले में नंबर वन है, जैसा कि अभी कोट कर रहे थे शहजाद पूनावाला, क्योंकि ये मर्दों का प्रदेश है। ये मानसिकता है, फिर आप इसे डिफेंड करेंगे इस मानसिकता को?
देखिए देखिए बहुत अच्छे से भाजपा के प्रवक्ता ने आके बोला कि मैं यहाँ राजनीति नहीं करना चाहता, लेकिन अफसोस वो हर चीज में राजनीति करते हैं। और शहजाद पूनावाला, जो लोग एक रेपिस्ट के लिए तिरंगा यात्रा निकालते हैं ना जम्मू कश्मीर में, वो आके यहाँ पे ये ड्रामा ना करे। आपकी सांसद वहां पे जो महिला बाल विकास मंत्री है, जो अपना हर काम हर रेप पे कहीं नहीं बोलती दिखाई देंगी, उत्तर प्रदेश की सांसद, और उत्तर प्रदेश जहां पे स्वयं प्रधानमंत्री आते हैं सांसद, वहां पे किस तरीके से सेंगर को आप लोगों ने बचाया पूरे देश ने देखा, वहां पे किस तरीके से रेप विक्टिम को मार दिया जाता है, उसके ऊपर कई चर्चाएं हुई हैं और लाइव कई चैनल्स ने दिखाया है और india tv ने भी बखूब दिखाया है। तो आप लोग मत आके बताइए जो एक रेपिस्ट के लिए तिरंगा यात्रा निकालते हैं, वो हायर मॉरल ग्राउंड मत लीजिए। और ये जो आप कह रहे हैं कि मैं आशा देवी जी का सम्मान नहीं कर रही हूं, फिर आप मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों का यही काम है। और मैंने जैसे बताया, मैंने कहीं पर भी आशा देवी जी के ऊपर सवाल नहीं उठाया और ना मैं उठा सकती हूं।
मैंने तो ये नहीं कहा, मैंने कतई नहीं कहा।
और आप ये बात नहीं समझेंगे क्योंकि आप एक मर्द हैं और आप उसी पार्टी से आते हैं।
मैंने माफी मांगी Ashok Gehlot जी के लिए केवल।
मैं फिर बोलूंगी, जो रेपिस्ट के लिए तिरंगा यात्रा निकालते हैं, जो
राधिका जी
राधिका जी, ये what अबाउटरी आज अच्छा नहीं लगेगा।
रेपिस्ट के लिए तिरंगा यात्रा निकालते हैं, तो आप हमारी महिलाओं का दर्द के बारे में तो बोलिए नहीं।
आशा देवी हमारे साथ है, ये what अबाउटरी ना करें आप। मैंने Ashok Gehlot जी की ओर से मैंने माफी मांग ली, कोई छोटा नहीं होता जी माफी मांगने से।
जो मैं समझती हूँ वो आप कभी नहीं समझेंगे। और मैं फिर फिर आप बीच में बोल रहे हैं, मैं इनके बीच में नहीं बोली थी, मैं इनके बीच में नहीं बोली थी, मैं इनके बीच में नहीं बोली थी, ये फिर बीच
मैं माफी मांग लेता हूं अशोक जी के लिए, कोई छोटा नहीं होता, माफी मांगने से तो बड़े होते हैं। मैं आशा देवी जी
पीछे भी देख
में बोल रहे हैं।
आपके चरणों में, मैं आपके चरणों
सकते हैं शहजाद उन्हें।
कहीं पर तो यही तो
में, आशा देवी जी मैं
Can I also speak?
असंवेदनशीलता है,
आपके चरणों में जाकर मैं आपसे Ashok Gehlot जी के लिए माफी मांगता हूं।
क्या मैं भी अपनी बात रख सकती हूँ?
चाहे मेरी बहन राधिका आज आज what
या आप सिर्फ
ये तरीका नहीं है
अबाउटरी करती रहे,
राजनीति वालों की बात सुनेंगे कि
ऐसे टाइप के डिबेट पे।
वो, वो जो बयान उनको देना है, आशा
सोशल वर्कर की आवाज भी सुनेंगे?
आप अपनी बात पे ही नहीं टिके शहजाद पूनावाला,
देवी जी मैं माफी मांगता हूं उनके लिए। आपको कितना ठेस पहुंच रहा होगा कि इस प्रकार की डिबेट आपको
मैडम एंकर प्लीज हमें भी बोलने
ये शहजाद
देखनी भी पड़े।
दीजिए।
पूनावाला अपनी बात पे ही नहीं टिके, फिर बीच में बोले हैं।
ठीक है, चलिए मैं एक और मेहमान
ठीक है, आप राधिका जी आपका अहंकार नहीं,
क्या ये
है, उसको
इनका
प्लेटफॉर्म सिर्फ
चर्चा में
यही यही
अहंकार
राजनीति
ले आती हूँ,
यही
जायज है, इनका
करने वाले लोगों के
मानसिकता
अहंकार जायज है,
मैं फिर
बदलनी है,
लिए है या एक आम
इनका
यही
उसको चर्चा में ले आती हूँ।
जनता की
अहंकार जायज है।
फिर
आवाज के लिए भी
मानसिकता बदलनी है कि
राधिका जी
रख देंगे?
आप हर चीज को पोलिटिसाइज करने की कोशिश कर रहे हैं।
सवालों के जवाब तो आपको देने होंगे, ठीक है, आप सवाल उठाइए बी जे पी पर, लेकिन आपके जो मंत्री कह रहे हैं, आपके जो मुख्यमंत्री कह रहे हैं, इस पर भी जवाब दे दीजिए।
क्या आप स्क्रीन टाइम में कांग्रेस और बी जे पी को हटाएंगे please?
Yogita ji,
Madam anchor please have some respect for a common person who sitting on your channel.
Yogita ji मैं आप ही के पास आ रही हूँ।
सिर्फ कांग्रेस और बी जे पी की डिबेट आपने बना दी,
योगिता जी, यो, योगिता जी मैं आप ही के पास आ रही हूँ। राधिका खेड़ा जी से जवाब लेना बहुत जरूरी है, उनकी पार्टी का स्टैंड जानना बहुत जरूरी है, चाहे उसमें कितना भी वक्त लग जाए, पता तो होना चाहिए।
आधे घंटे से यही हो रहा है, आप उनसे जवाब ले रहे हैं।
लड़की हूं लड़ सकती हूं का जो नारा देते हैं, आखिर मानसिकता क्या है?
इन लोग के पास कोई जवाब है नहीं, इन लोग के पास कोई जवाब नहीं है, आप गलत लोगों से जवाब मांग रहे हैं।
योगिता जी आइए, आइए योगिता जी।
इनके पास क्या जवाब होगा, आप बताइए मुझे।
देखिए मैडम, इनके पास कोई जवाब नहीं है, चाहे वो भाजपा हो चाहे वो कांग्रेस हो। महिलाओं को हमेशा इन्होंने नीची निगाहों से ही देखा है। अगर कुछ करते तो महिला इस देश में सुरक्षित होती, इतने बलात्कार नहीं होते। चाहे वो बीजेपी रूल स्टेट है चाहे वो कांग्रेस रूल स्टेट है, महिला कहीं पे भी सुरक्षित नहीं है। तो ये जो अपना मॉरल ग्राउंड ले रहे हैं ना भाजपा के प्रवक्ता या कांग्रेस के प्रवक्ता, जीरो आउट ऑफ हंड्रेड इन्होंने कोई काम महिला सुरक्षा के लिए नहीं कही है किसी भी गवर्नमेंट में। गहलोत जी का जो पहले भी बयान आया है बहुत बहुत ही असंवेदनशील है, बहुत ही कंडेमनेबल है और मुझे लगता है ऐसे इंसान को सी एम नहीं होना चाहिए। पर भाजपा के कौन से प्रवक्ता, कौन से मुख्यमंत्री ने ऐसा बयान नहीं दिया? खट्टर ने कब ऐसा बयान नहीं दिया? योगी जी ने कब ऐसा बयान नहीं दिया? तो हर तरह के ये मानसिकता वाले नेता हैं, चाहे वो अपोजिशन में हो चाहे सामने हो, ये महिला सुरक्षा के लिए हमेशा ही ऐसी बेहुदा बातें करते आए हैं और काम किसी ने नहीं किया है। सबसे बड़ी बात ये है। तो अगर आप एज एज एन एक्टिविस्ट मेरी राय पूछेंगी तो मैं वो बहुत ज़्यादा अपसेट होती हूँ जब मैं ऐसे बयान सुनती हूँ। आशा दी के संघर्ष में हम साथ थे हमेशा, और मैंने देखा है जब कांग्रेस में केस हुआ उनकी बेटी के साथ, कितना स्ट्रगल करना पड़ा, और जब फांसी की सज़ा लगवाने के लिए भाजपा सरकार थी, नाक रगड़ने पड़ गए हमको तब भी उनको फांसी लगवाने के लिए। तो मैं तो इन लोगों की बातों में नहीं पड़ सकती हूँ, मुझे तो मालूम है इनकी सच्चाई क्या है और ये सच्चाई पूरी जनता जानती है। पर हम फंसे हुए हैं, हम क्या करें, हम लोग को इन लोगों के साथ जीना पड़ रहा है। हम महिलाएं, हमारी रोज़ बच्चियों के साथ बलात्कार हो रहे हैं। और आप पूछ के देखिए, इनमें से किसी के एक के पास भी एक्शन प्लान है अपनी पार्टी के लिए कि महिला सुरक्षा कैसे आएगी?
हम्म,
कुछ तो कांग्रेस के पास भी स्टेट्स हैं, ऐसा तो नहीं है। आप उनसे पूछिए, उनसे पूछिए कि आपके पास क्या एक्शन प्लान है, क्या एस ओ पी है, बलात्कार ना हो, ऐसी घटनाएं ना हो, इसके लिए कोई एक्शन प्लान है?
ठीक, इसका जवाब Shehzad Poonawalla ji
They will have no answer
हाँ, मैं देना चाहता हूँ।
आप आप दीजिए दीजिए जरा
whatsoever, चाहे वो शहजाद पूनावाला हो चाहे वो राधिका जी हो।
मैं बड़े सम्मान, देखिए मैं अब जवाब दूँ, मैं जवाब दे सकता हूँ।
I am so sorry but इनके पास कोई एक्शन प्लान
देखिए
एक सेकंड योगिता जी जरा जवाब ले लेंगे।
नहीं। इनकी तो मिनिस्टर कभी बोलती ही नहीं है, जो महिला मिनिस्टर है,
ये जो आपने बड़ा
हाँ
मैंने तो उनसे आज तक एक बयान ही नहीं सुना।
मैम आपने बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है कि सरकार चाहे किसकी भी हो, बहस हमेशा ऐसे मुद्दों पर होती रही है और महिलाएं अभी भी सुरक्षित नहीं है, ये बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है।
देखिए हाँ देखिए पहले तो मैं कह दूं कि हो सकता है कि कई सारे बयान उठा के लाए जा सकते हैं, पर आज एक मुख्यमंत्री और एक गृह मंत्री जब बोलते हैं और उस बयान की सीरियसनेस को हम इसने फलाने ने ये कहा, उसने ये कहा, ये करके हम लोग उसको कम करने की कोशिश करते हैं।
क्या एस ओ पी है आपके पास शहजाद पूनावाला जी?
ठीक है, कुछ लोग कर सकते हैं, वो उनकी राजनीति भी हो सकती है, उसमें कोई कोई दुख की बात नहीं है, करना चाहिए, सबको राजनीति करना चाहिए, चाहे चोला पहनकर बिना चोला के। मैं सवाल सिर्फ इतना खड़ा करना चाहता हूँ, देखिए पिछले आठ साल का कालखंड अगर देखें तो कन्विक्शन रेट रेप के मामले में बीस पच्चीस फीसद होती थी। आज हमने सशक्त किया कानून, जैसे पॉक्सो एक्ट को बड़ा स्ट्रेंथन किया, बारह साल की बच्चियों के साथ रेप होता है तो फांसी की सजा देती है, उससे कन्विक्शन रेट आज चालीस फीसद तक बढ़ा है। इसको तो और भी आगे ले जाना है।
But I am sorry उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है।
मुझे आ, मैं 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 प्राची जी, मुझे लगता है प्राची जी प्राची जी मैं मैं इस प्रकार की डिबेट नहीं कर पाऊंगा।
कितनी फांसी की सजा आपने सुनी है अभी तक? नहीं है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं है।
मैं मैं आपसे हाथ जोड़ता हूं। एक तो मैं एक लौता अकेला लड़का हूं चार महिलाओं के बीच में।
एक कानून बना देना और उसको लागू करना,
प्राची जी मैं आपका
योगिता जी
आपके जजेस इतना डरते हैं फांसी देने से।
संरक्षण चाहता हूं। हर डिबेट में मेरे बीच में बोला जाता है।
मैं आज आपके सामने
प्राची जी मैं
योगिता जी
कैमरा में बोल रही हूँ,
आपसे प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूं, मैं
एक सेकंड शहजाद, मुझे
एक nirbhaya जैसा ही
हाथ जोड़ रहा हूं आपके
करने दीजिए,
मामला अभी सुप्रीम कोर्ट
सामने,
एक सेकंड
में
मेरी मेरी बातों को आ जाने दीजिए।
शहजाद, एक सेकंड, एक
सबजुडिस है,
रिक्वेस्ट है मेरी आपसे,
सेकंड रुकिए, एक सेकंड रुकिए।
फांसी नहीं हो रही है उस केस में, देना
मेरे साथ अन्याय ना करें।
योगिता जी एक मिनट,
नहीं, ये अन्याय होता है हर बार, हर
नहीं चाहते हैं जजेस फांसी।
योगिता जी,
Why they are so influenced?
बार मेरे साथ ये अन्याय होता है। मैं अपनी बात तो पूरी कर दूं, मैंने किसी के बीच में नहीं बोला।
योगिता जी एक सेकंड, बात को पूरी करने दीजिए। योगिता जी एक बार बोलने दीजिए, फिर आप
हाँ, मैंने तो किसी के बीच में नहीं बोला।
अगर
जवाब दीजिएगा ना।
मैं पर ये भाई मैं मैंने
ये अन्याय है तो महिलाओं के साथ क्या हो रहा है शहजाद?
ठीक है, बोलिए बोलिए
फिर
किसके बीच में बोला?
शहजाद जी, बोलिए बोलिए, आप आप अपनी बात रखिए।
हाँ, मैं मैं किसी के बीच में ना बोलना चाहता हूं। और मुझे पता है मुझे पता है कि कुछ लोग प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से एक पार्टी को पसंद करें, वो रखे अपनी बात। मैंने कहाँ रोका, मैंने तो पूरी सुनी है बातें और मैं सुनने को तैयार, और भी गाली खाने के लिए मैं तैयार हूं। पर मैं आज चाहता हूं कि हम लोग इस Focus को डिफोकस ना करें आज, क्योंकि हमारे साथ
I know this is coming. अरे शहजाद, स्टैंप लगा दो कांग्रेस की, मुझको कोई फर्क नहीं पड़ता है।
मैंने एक शब्द नहीं बोला प्राची ji, या
I been a
योगिता जी एक second
तो आपका
B J P voter,
रुकिए ना,
intervene करे
मैं ओपनली
ऐसो
पी सी आर,
हर चैनल पे
देखिए योगिता
मैंने तो किसी का
बोलती हूँ, बट
जी सुनिए ना, हम बड़े
नाम नहीं लिया जी।
डिस्गस्टिंग।
संवेदनशील मुद्दे पर बात कर रहे हैं और आपका जो गुस्सा है ना वो बहुत जाहिर है, बहुत
आशा जी बैठी है, मैं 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 नहीं बोल पाऊंगा इस प्रकार से।
तो वही आप वो मुझे टिप्पणी कर रहे हैं
बहुत।
मैंने किसी के
कि मैं
एक सेकंड
विषय में नहीं बोला, मैंने नाम नहीं लिया है प्राची जी।
कांग्रेस को अप्रत्यक्ष रूप से, आप ऐसा कैसे कह
कृपया मैं आपसे जोड़ता हूं
योगिता जी सुनिए ना,
सकते हैं?
हाथ, मैं हाथ जोड़ के बात कर रहा हूं।
एक सेकंड रुकिए योगिता जी, एक सेकंड, उनको बात पूरी करने दीजिए, फिर आप फिर आप
आप क्यों आप मेरे ऊपर चर्चा कर रहे हैं?
अरे
चर्चा कीजिए, विषय
बोलिएगा ना।
भाई मैंने तो किसी का नाम नहीं लिया प्राची जी, मैं आपसे हाथ जोड़कर बात कर रहा हूं।
के ऊपर कीजिए। अच्छा ठीक है, ठीक है, बोलिए।
मैं तू तू मैं मैं नहीं।
आप एक्शन प्लान दीजिए, आपकी पार्टी रूलिंग
देखिए समय निकल जाएगा, इसी चीज में समय निकल
प्राची
गवर्नमेंट में है।
जाएगा, मेरी मेरी मेरी
जी देखिए, मुझे लगता है
Shehzad Poonawalla, give me action plan.
debate का ना कोई मतलब नहीं रहेगा, मुद्दा बहुत संवेदनशील है।
क्या तरीका, मेरी क्या गलती है इसमें?
What is your plan for women
Yogita जी
मैं मैं हर रोज आता हूं आपके डिबेट में, मेरी
safety?
योगिता जी एक सेकंड रुक
बात बीच में काट देते
अच्छा,
जाइए ना, क्योंकि मैं
लोग।
give me your action plan on women safety.
चाहती हूं इस Debate का कोई
आपका
Okay, I respect
हल निकल जाए।
P C R तय करे
you.
बोलिए,
क्या करना है। मैं आशा जी यहाँ पर बैठी हैं और जब तक आशा जी इस मैं नहीं मैं नहीं मैं मैं प्राची जी मैं क्या बोलूं आपसे,
I need S O P.
रुक जाइए ना, रुक जाइए योगिता भयाना जी,
क्यों?
मेरे
एक सेकंड रुक जाइए,
आप तो प्रवक्ता
सामने आशा जी बैठी है,
बात पूरी करने
हो अपनी
मैं नहीं
दीजिए।
पार्टी के, आप एक्शन
अपनी आवाज ऊंची कर सकता भाई,
ऐसे देखिए, ऐसे हम अगर बहस में फंसेंगे तो इतने संवेदनशील मुद्दे पर चर्चा नहीं
प्लान दीजिए। मेरे को भी बात करनी है, मैं
मेरी बात हो
हो
तीस
जाने दीजिए।
पाएगी।
मैंने एक मैंने किसी के बीच में नहीं बोला है प्राची जी, मुझे संरक्षण दीजिए आप।
मिनट तक वेट कर रही थी अपनी बारी के लिए।
एस ओ पी बता दीजिए आप। चलिए शहजाद पूनावाला जी, एस ओ पी बताइए तीस सेकंड में, क्या एस ओ पी है?
हाँ मैं मैं प्राची जी मैं आपके india TV से हाथ जोड़कर बोल रहा हूं, मैं आज एक बहुत संवेदनशील मुद्दे पर हूं।
I just want to ask one thing, I want to ask one thing Shehzad Poonawalla, आप एक्शन प्लान दीजिए महिला सुरक्षा के लिए, भाजपा के पास क्या एक्शन
मेरे प्लीज ये मैं वही प्राची जी मैं कैसे अपनी बात रखूं?
योगिता जी,
प्लान है?
प्राची जी मैं मुझे लगता है बड़ा अन्याय
योगिता जी,
क्या मिडनाइट
हो रहा है मेरे साथ आज।
योगिता जी मेरी बात तो सुनिए।
हाथरस की तरह फ्यूनरल करने का प्लान है लड़कियों का?
योगिता जी जब इतना संवेदनशील मुद्दा है तो मैम एक मिनट सुन लीजिए ना, बहस करना जरूरी नहीं है, फिर आप
मैं ये वो वाली डिबेट नहीं करूंगा आज india tv से, मैं कह रहा हूं।
मैं तो खुद संवेदनशील हूं, मैं दिन रात काम करती हूं इस मुद्दे पर, इसीलिए मैं
फिर आप बोलिएगा। योगिता जी फिर आप बोलिएगा,
ये क्या
ऐसी
आप
बचाव बंद करने की,
ऐसा गुस्सा मेरा
बोलिएगा।
Ashok Gehlot का बचाव करने
योगिता जी
बिल्कुल नेचुरल है, मैं कोई इसको
के लिए इस हद तक गिरना है क्या?
आप बोल लीजिएगा, मैं बोल रही हूँ आप बोल लीजिएगा, एक सेकंड
दिखावा नहीं कर रही हूँ।
आपका
बात
I I am not
P C R
complete करने दीजिए।
protecting Gehlot, he
आपका पी सी आर क्यों नहीं इंटरवीन
देखिए
should be condemned,
कर रहा है जी?
Shahzad, अब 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 मैं मैं चुप करने की कोशिश कर रही हूँ, मैं मैम प्लीज आप चुप
okay, he should be.
मैं कैसे अपनी बात, देखिए प्राची जी मेरी पार्टी ने मेरी नहीं, मैं अपनी बात पूरी तरह से रखूं नहीं, मेरी क्या गलती रही है आज इसकी डिबेट में?
हो जाइए, प्लीज आप चुप हो जाइए, बात करिए, जल्दी से बात करिए, देखिए फिर से समय निकल जाएगा।
मैंने किसी के बीच में नहीं बोला।
शहजाद देखिए जल्दी तीस मिनट में अपनी बात कंप्लीट करिए क्योंकि और भी मेहमान हैं।
नहीं प्राची जी मेरे सामने नहीं, प्राची जी मैं अपनी बात पूरी तरीके से रखूंगा। मैं सरकार का प्रतिनिधि हूं, मैं जवाबदेह हूं और मैं आशा जी का यहाँ पे, मैं आशा जी के साथ में जो डिबेट में मैं हूं, मैं अपनी आवाज को इतना भी ऊंचा नहीं कर सकता। मैं आपसे हाथ जोड़कर कहता हूं, मैंने किसी के बीच में नहीं बोला, मुझे बोलने का मौका दिया कृपया करके।
आप बोलिए बोलिए जल्दी से अपनी बात
मैं ये बात समझा रहा था। देखिए, कुछ लोगों को आज Ashok Gehlot जी को बचाना है, बचाते रहे। मैं आपसे कह रहा हूं कि इस कानून को सशक्त करने के बाद आज कन्विक्शन रेट बीस पच्चीस फीसद से चालीस फीसद हुआ है। इसको और भी सशक्त करना है। हमें कानून के ऊपर नुक
आप आप ऐसी बातें बोलेंगे फिर कहोगे आपको इनइंटरप्टिव टाइम चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल आप बेहुदा बात कर रहे हैं। Nobody is trying to protect Gehlot here. He has done a very wrong thing, very insensitive
I don't know what I should do Prachi ji. आप
Yogita ji,
statement. वो
आप देखिए, ये अगर
योगिता जी ऐसे मैं
बहुत ही गलत है। He should resign for this.
इस प्रकार से आपका
चर्चा नहीं कर पाऊंगी। देखिए मैं मैं फिर
और कुछ सुनना है आपको?
हमारे सामने आशा जी
छोड़िए ना सर, फिर
प्लीज सुनिए,
बैठी है, आप क्यों मुझे मौका नहीं
हम चर्चा क्यों करते हैं?
हमने बहुत संघर्ष
दे रही है?
छोड़िए ना, फिर हम चर्चा क्यों
किया है ऐसे कानून लाने के लिए,
आप आप
करते हैं? अगर एक दूसरे को सिर्फ
सड़कों पे उतरी हूँ मैंने, कितने
मैंने
कटघरे
सारे प्रोटेस्ट किए।
कहाँ कुछ किया है
में ही खड़ा करना है
आप ऐसा नहीं बोल
भाई?
तो फिर हम चर्चा
सकते हैं।
ये तो अन्याय है।
You
मैंने कहा,
नहीं करते ना। ऐसे मैं नहीं कर पाऊंगी चर्चा।
can not say and get away with this. आप नहीं बोल सकते हैं।
मुद्दा इतना संवेदनशील है, मुद्दा मुद्दा इतना संवेदनशील है, एक दूसरे की बात सुने बगैर इंटरवीन
आप आप देखिए, nirbhaya आंदोलन में कांग्रेस के खिलाफ आंदोलन था
मैंने पूरी बात सुनी है
करते रहेंगे तो
and I was at the
Prachi ji,
फिर चर्चा नहीं हो
forefront.
कृपया मेरी पार्टी के
पाएगी।
You can not say that I am supporting that party.
साथ अन्याय ना करें आप। मैंने सारी सबकी बात सुनी है,
I feel very offended when you say that.
यहाँ अन्याय किसके साथ हो रहा है, चर्चा किस विषय पर होनी
पर मैं,
नहीं
मुझे बोलने तो दीजिए भाई, मैंने क्या गलती की है?
चाहिए, उससे तरह हम सब चीज पर चर्चा कर लेंगे।
मैंने तो सारी बातें, आप उनको हटा सकते हैं और मुझे बात रख सकते हैं, मेरी बात हो जाती है अब तक।
तो आप विषय पे आइए ना, आप एक्शन प्लान मांगिए ना।
क्यों मैं मुझे force कर रहे हैं to window वाले कॉक फाइट में आप?
Madam madam anchor please ask Shehzad Poonawalla, इनकी पार्टी सत्ता में है,
प्राची जी आप बताइए मैं
एक सेकंड शहजाद,
प्लीज आप पूछिए क्या प्लान है
कैसे करूं बात?
एक सेकंड रुक जाइए योगिता जी, एक सेकंड रुक जाइए, मैं आपके pass आऊंगी, जवाब नहीं ले पाऊंगी मैं किसी से ऐसे।
इनके पास, क्या करते हैं ये लोग, are they doing anything?
एक सेकंड रुकिए ना, बात तो कंप्लीट करने दीजिए ना।
This is very unfair Prachi ji. मैं अपनी मैं अपनी नहीं Prachi ji, this is not the way that a debate should have been conducted आज के इस इतने इंपॉर्टेंट मुद्दे पर।
Shehzad Poonawalla जल्दी से बात रखिए। देखिए
मैं नहीं, एक सेकेंड प्लीज प्राची जी, प्राची जी मैं
शहजाद पूनावाला जी देखिए सुनिए ना, ऐसे ही समय खत्म हुआ ना। एक मिनट,
वो भी आपको सीखना
आपसे
आशा देवी जी कुछ कहना
पड़ेगा
नहीं, प्राची जी आप
चाह रही है।
शहजाद।
चाहती है मेरी पार्टी प्रतिनिधित्व ना करे इस डिबेट
क्या हम मुद्दे पे आ सकते हैं कि क्या
मैं ऐसा कुछ नहीं चाहती हूँ।
पे, आप बता दो।
देखिए मेरे पे
मैंने पूरी
This is not the way
मत मत
बात सुनी।
women should be treated in this country,
बीच में लेकर आई, मेरी बात सुनिए।
please Please हम
okay?
एक सेकंड, एक सेकंड रुक जाइए प्लीज।
लोगों को आशा जी का सम्मान कीजिए। मैं कृपया करके मैं
उन्हीं के सम्मान की बात कर रही हूँ, वो कुछ कहना चाह रही है, चूंकि वो
आप आशा देवी जी से सुनिए ना, आप हमारी भी
मेरी बात क्यों
उठकर फिर जाना चाह रही है,
बात सुनिए।
नहीं होने दे रही आप? मुझे क्यों रोका जा रहा है भाई?
ऐसे नहीं हो पाएगा। आशा देवी जी,
नहीं, पर मेरी बात को क्यों नहीं आने दिया जा रहा है प्लीज?
शहजाद पूनावाला जी वो जाने जाना चाहती हैं, वो जाना चाहती हैं, एक उनकी एक बात आने दीजिए।
हाँ हाँ, तो मुझे प्लीज अपनी बात रखने दे दीजिए। प्रा, प्राची जी, प्राची जी ये बड़ा अन्याय किया आपने आज की डिबेट में।
आप उनकी सम्मान की बात कर रहे हैं, हाथ जोड़कर आप माफी मांग रहे हैं, उन, उन्हें बात आने दीजिए, फिर आप
नहीं, india tv, प्राची जी मेरा
शहजाद, एक
बोलिएगा, मैं समय दूंगी,
समय पूरा
माँ की भी बात सुन लो
मैं
समय काट काट दिया गया।
जिन्होंने अपनी बेटी
समय दूंगी।
आशा जी
को इतने जघन्य
नहीं, एक सेकंड प्राची जी,
का सम्मान पूरे
अपराध से
Prachi ji this
देश ने देख
खोया है,
is unfair.
लिया।
उनकी सुनने की सक्षमता रखो।
Prachi ji this is very unfair.
आप तो सारा टाइम चैनल्स
आशा देवी जी एक सेकंड रुक
Prachi ji this
पे बोलते ही रहते
जाइए, Shahzad
is very unfair.
हो ना, सुन लो थोड़ा सा
एक सेकंड
I am
उनकी।
शहजाद भाई,
रुक जाइए ना।
very I am very
हाथ जोड़
आशा आशा देवी जी
disappointed with this debate.
के निवेदन है, आशा जी को बोलने दीजिए,
को एक बार तो बोलने दीजिए।
आप बोलने दीजिए आशा जी को, पर
आशा देवी जी
चुप करिए। मैं india tv से
आपने मेरी बात नहीं आने दी, उन्होंने
वो स, वो जाना
हाथ जोड़ हूं कि शहजाद
लगातार उसमें।
चाहती हैं शहजाद, वो जाना
No problem,
Poonawalla जी माइक कम करें ताकि आशा जी बोल सके।
चाहती हैं, वो एक बार बोल लें।
this is not fair Prachi, this is not fair.
Asha Devi ji
ये बहुत गलत हुआ है आज की डिबेट में।
देखिए, और इस गहमा गहमी में वो चली भी गई है, उनका उनका जो फाइनल रिएक्शन है वो सामने नहीं आ पाया, क्योंकि इसी बहस में हम लोग फंसे रहे और फिर इसका कोई हल तो निकल नहीं पाएगा, ये तो तय है। योगिता जी एक सेकंड, अगर आप चुप रहेंगी तो शहजाद अपनी बात पूरी कर लें, फिर मैं आपके पास भी आऊंगी, राधिका जी के पास भी आऊंगी, और प्लीज मैम कोई इंटरवीन ना करे।
आप उन्हीं को, आप हमें मालूम है प्रत्यक्ष रूप से आप उन्हीं को समय देंगी, हमें मालूम है प्राची जी, मेरा समय तो आपने तीस मिनट बाद दिया और आप उन्हीं को प्लेटफॉर्म देने वाली हैं। It is very very evident. तो प्लीज आप दीजिए, because आप एंकर हैं, आप जिनको चाहेंगे मौका दे देंगे, प्लीज बोलिए, क्योंकि हमारी आवाज जो दिन रात महिलाओं के लिए काम करता है, पीड़िताओं के लिए काम करता है, उनको सुनने के लिए आपके चैनल के पास कोई स्पेस नहीं है।
मैंने ये ये तरीका है इनका, ये मुझे एक बात कंप्लीट नहीं करने दे रही है और पूरा Ashok gehlot को बचाने के लिए। ये क्या है भाई? आप एक एक करके क्यों india tv इसमें इंटरवीन नहीं कर रहा है और एक एक करके बात नहीं होने दे रहा है?
पर ये जो राजनीति करते हैं लाशों के ऊपर, उनको सुनने के लिए आपके पास पूरा समय है, आप सुनिए, no problem, I will not speak and A word, I promise. आप उनको बोलने दीजिए, वो रोज बोलते हैं, दिन से शाम, सुबह से शाम उनको चैनल पे देखिए, वो बोलते ही हैं।
बोलिए बोलिए मैडम, आप ही बोलिए, पूरा समय लीजिए, पूरा समय लीजिए, पूरा पूरा समय लीजिए, आप बोलिए ना, बोलिए, आप बोलिए।
सुनिए, नो प्रॉब्लम।
योगिता जी नहीं नहीं बोलिए, आप बोलिए, आप पूरा समय लीजिए, ये बहुत आसान है।
नहीं, let him speak now, I will not speak.
Yogita ji, जिसको भी बीच में टोका जाता है उसके लिए कह देना बहुत आसान है कि आप इसको समय दे रही हैं, उसको समय दे रही हैं।
आप उन्हीं की आवाज सुनिए, नेताओं की आवाज सुनिए, कोई बात नहीं।
मैडम मेरा मकसद सिर्फ यह है कि जो बयान आया है ना, जो बयान आया है उस उस बयान पर चर्चा करना है।
अरे मुझे एक्शन प्लान जानना है, मैं शहनाज शहजाद जी के लेक्चर सुनने के लिए नहीं बैठे हम यहाँ पर।
मेरा मकसद ये नहीं है कि मुझे बीजेपी, कांग्रेस या योगिता जी को कितना समय देना है, मेरा मकसद ये नहीं है।
We want to know. बिल्कुल बयान पे चर्चा कर रहे हैं ना, बयान पे चर्चा आप उन्हीं से सुनना चाहती हैं, आप हमसे सुनना ही नहीं चाहते हैं।
क्यों नहीं सुनूंगी? केंद्र सरकार में है, आपने उनसे पूछा कि S O P बता दीजिए, बताने दीजिए ना एस ओ पी।
I waited patiently, आपने लास्ट में मुझे बुलाया, आप पूरी बात नहीं करने दे रहे हैं, आप उन्हीं को मौका दे रहे हैं बार बार।
ये पूरा डिबेट डिरेल करेंगे क्या मैडम?
योगिता जी रुक जाइए,
आप उनसे
आप कब तक इसको
प्लीज रुक जाइए,
पूछिए, बस मुझे ये जानना है
अलाउ करेंगी?
एक सेकेंड रुक जाइए।
उनके पास क्या एक्शन प्लान है, चाहे वो राजस्थान हो, चाहे
ये पर बार बार बीच में क्यों बोल
अरे तो
यू पी हो, चाहे
रही हैं?
बताने तो दीजिए योगिता जी, थोड़ा सा तो सब्र रखिए, और इस चक्कर में कांग्रेस का स्टैंड मैं जान नहीं पाऊंगी, इसी चीज में उलझी रह जाऊंगी।
वो बंगाल हो, पूरा इंडिया एक है, महिलाएं एक हैं, बच्चे एक हैं,
एक सेकंड रुक जाइए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। शहजाद पूनावाला जी अपना स्टैंड बताइए, अपने उनको एस ओ पी बताइए फटाफट से।
जी, मैं पिछले दस मिनट से अपनी बात नहीं कह पाया हूँ। बार बार किसी ने Ashok Gehlot जी के बयान को सही ठहराने के लिए बार बार इंटरप्ट किया, मैंने किसी का नाम नहीं लिया। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब से हमने कानून को कड़े किए तब से कन्विक्शन रेट इंप्रूव हुआ है। आज आप दो स्टेट्स की तुलना कीजिए, यू पी में दो हज़ार तेरह में जितने बलात्कार होते थे, दो हज़ार बीस आते आते उसमें दस से बारह फीसद गिरावट हुई है, क्योंकि एक सशक्त मुख्यमंत्री और एक सशक्त कानून का पालन किया गया। और उसी समय पर
कोई गिरावट नहीं हुई है।
उसी समय पर राजस्थान में दो हज़ार अठारह से उन्नीस में उनचास परसेंट रेप्स में इंक्रीज, उसके बाद हर साल रेप में इंक्रीज, दो हज़ार बच्चियों का रेप हर साल हो रहा है, क्योंकि वहां पर मुख्यमंत्री की विचारधारा क्या है कि मर्दों का प्रदेश है तो बलात्कार होगा, most of the rape cases are fake, इस प्रकार की विचारधारा है। पार्टी में भी यही विचारधारा है और इस पर भी प्रियंका जी ने कभी कुछ बोला नहीं है। ये सोनिया गांधी के पर्सनल सेक्रेटरी पे रेप का केस लगा है, कोई कार्रवाई नहीं। I T cell के चिराग पटनायक पे रेप का केस लगा, उसको भी ले लिया। सेक्सुअल हैरेसमेंट का केस ए आई सी सी के एक सेक्रेटरी पर लगा, उसको तीन स्टेट का चार्ज दे दिया। और हम बताते हैं कि क्या करना चाहिए।
आपकी दिल्ली में सरकार
देखिए एक
लेकिन शहजाद
है, आपने एक्शन क्यों
सेकंड, मुझे अपनी बात
पूनावाला जी सुनिए ना, मेरा भी सवाल
नहीं लिया?
मुझे अपनी बात रखने दीजिए, मैं मैं फाइनल कर रहा हूँ।
है। देखिए मैं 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 खुद एक महिला होकर जब ये बात कह रही हूँ ना तो मुझे
प्राची जी, हाँ प्राची
आप करिए ना अरेस्ट, आपके
भी दुख होता है,
जी मुझे कुछ बातें रखने दीजिए।
पास सबूत है, आप क्या कर रहे हैं?
मुझे भी दुख होता है सर, सरकार किसी की भी हो, चाहे आप यू पी का जिक्र कर रहे हैं।
प्राची जी मैं मैं कुछ और बातें रख दूं, दस सेकंड और लूंगा, बस दस सेकंड और, दस सेकंड और लूंगा।
सुनिए एक सेकंड रुकिए, देखिए एक सेकंड और रुकिए। मैं खुद एक महिला हूं, मुझे दुख होता है ये कहते हुए,
प्राची जी, अगर इनका
जी जी
सरकार किसी की भी हो, आप भी जानते हैं शहजाद पूनावाला
समय खत्म हो गया तो मुद्दे पे आ जाए हम।
जी
क्या आरोप आपकी सरकार पर, आपके नेताओं पर लगते हैं, यू पी में किस तरीके की घटनाएं हुई आप भी जानते हैं।
मैं आपको जी जी पर आज आज मैं आपसे हाँ मैं पांच सेकंड, मुझे पांच दस सेकंड दे दीजिए, क्योंकि उन्होंने बहुत इंटरप्ट किया और पूरे देश ने देखा किस प्रकार से आज डिबेट हुई है।
लेकिन मेरे पास चूंकि समय खत्म हो रहा है, इनसे जवाब लेना बहुत जरूरी है।
मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूं, देखिए पांच,
आप सारा समय इन्हीं को दे दीजिए, हम चुप बैठ जाते हैं।
राधिका जी से एक सेकंड मुझे जवाब लेने दीजिए।
अच्छा मेरा सिर्फ इतना सवाल है राधिका जी से कि उन्होंने आज खुद ने और अप्रत्यक्ष रूप से उनका Ashok Gehlot का बचा हुआ, क्या उस बयान से खड़ी है या उसके खिलाफ है?
हम्म हम्म ठीक है राधिका जी, जल्दी से इस बात का जवाब दीजिए आप।
देखिए, ये जो बयान आया है, फिर से मैं कहूंगी, अगर कोई कमियां किसी चीज में दिखाई दे रही हैं, अगर फिर भी आ, रेप बढ़ रहे हैं, कोई चीज अगर एन सी आर बी ने भी कही है तो उस पर चर्चा होनी चाहिए। और उस पर किन लोगों के साथ चर्चा होनी चाहिए? आम जनता से भी होनी चाहिए। योगिता जी जैसी और अन्य महिलाएं जो रेप विक्टिम्स और उनकी फैमिलीज के साथ मिलकर लड़ रही हैं, जहां वो किसी पार्टी को सबके तरफ से बोलती है और जहां जहां कांग्रेस पार्टी की भी गलतियां होती है वो वहां पे भी आके बोलती है।
शांति धारीवाल पे क्या कार्रवाई की आपने मैडम? शांति धारीवाल पर क्या कार्रवाई की आपने? नहीं, हीरालाल मीणा पर क्या कार्रवाई की आपने?
देखिए, ये बीच में फिर बोलेंगे इनकी ये जो बीमारी है ना ऐसे असंवेदनशील टॉपिक पे भी, ये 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 गलत ये गलत तरीका है।
महेश जोशी पर क्या कार्रवाई की आपने? योगिता जी इस पर नहीं बोलेंगी, योगिता जी कतई इस पर नहीं बोलेंगी क्योंकि उनको पता है उनको और प्रियंका
आप या तो इनको म्यूट कराइए या हम लोगों को मत बुलाइए।
शहजाद जी,
जी के साथ
आप महिलाओं की इंसल्ट
मैं,
फोटो खिंचवानी है, नो
शहजाद जी,
कर रहे हैं इस
प्रॉब्लम,
आप जानते हैं
आदमी को बोलने के लिए।
शहजाद जी,
परंतु वो नहीं
आपने जो
एक सेकेंड,
बोलेंगी इस पर, नहीं
कांग्रेस के खिलाफ प्रोटेस्ट
आप बीच में आप इंटरवीन कर रहे हैं,
नहीं बोलेंगी,
ये बहुत
किया था nirbhaya के समय पे,
उनको बात आने तो दीजिए,
गलत है।
आप आए थे वहां पे अपनी
बोलिए।
नहीं नहीं
टांग तोड़वाने, मैंने अपनी
इस
वो वो नहीं
टांग तोड़वाई है
इंसान के बीच में मैं
बोलेंगी, मुझे पता है
उसमें,
नहीं बोली।
वो नहीं बोलेंगी।
ठीक है।
एक दलित महिला के साथ बलात्कार हुआ, उन्होंने नहीं बोला, कोई समस्या नहीं है।
शहजाद पूनावाला, कांग्रेस की सरकार में डंडे खाए हैं, मैंने अपनी टांग में
क्या मैं अपनी
राजस्थान में
फ्रैक्चर कराया था,
बात कंप्लीट कर सकती हूँ
दलितों पर सबसे ज्यादा
ठीक है।
कि मैं माइक उतार के चली
Please don't
बलात्कार हो रहे हैं, वो नहीं बोलेंगे।
जाऊं?
tell me what to do और what not to do, which party to take a stand for.
देखिए योगिता जी, मुझे पता है आप गई थी Hathras भी, हमें पता है Facebook live भी आपने करवाया था प्रियंका जी का।
So you just please keep your mouth shut for a while and then you will understand, okay?
अच्छा, आपको आपने जिस प्रकार से इस डिबेट को भी डिरेल किया उसके
मैं हाथरस भी गई थी और nirbhaya के समय पे राहुल
चलिए ठीक है,
बारे में भी लोगों को पता है।
गांधी को जंतर मंतर से भगाया भी मैंने था, ठीक है।
देखिए मुझे इस चर्चा को यहीं विराम देना होगा, लेकिन मुझे ये कहते हुए बड़ा दुख हो रहा है कि इस चर्चा का मैं कोई निष्कर्ष नहीं निकाल पाई।
तो आप मुझे सवाल
यहाँ मुद्दा था महिलाओं का, मुद्दा था मुद्दा था Ashok Gehlot के उस बयान का जिसको लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, लेकिन किसी का भी जवाब यहाँ संतुष्ट करने वाला नहीं था।
इसके लिए जिम्मेदार योगिता जी थी पूर्ण तरीके से, उनका एजेंडा।
सिर्फ आपसी बहस में सब लोग उलझे रहे। बहुत शुक्रिया आप सभी का मेरे साथ जुड़ने के लिए, चर्चा में शामिल होने के लिए। तो सवाल यही है कि अगर रेप के कानून में बदलाव होगा और फांसी को लेकर एक मुद्दा बनाया जाएगा कि फांसी होने की वजह से रेप के बाद हत्याएं बढ़ रही हैं, तो फिर इस देश में कानून कैसे सशक्त बनाया जाएगा?
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।